in the course of development और ऐसा कोई टॉपिक नहीं है ऐसा कोई एक्जाम नहीं है टीचिंग का जहां पेडगोजी आती है और डिवलेपमेंट ना पूछा जाए तो यह सभी के लिए जरूरी है तो कल हमारी चुट्टी रही और कल भी हो सकता है शायद आफ ही रहे ऑफिस में पूजा है करिय स्किल्स बिफोर फाइन मोटर स्किल्स दस इंडिकेट्स देट डिवलेपमेंट इस यानी बच्चे जो है पहले ग्रॉस जी एफ गर्ल्फरेंट से याद कर रहा था आपको अगर जिन्होंने प्रीविस सेशन से एंगे मेरा फॉन देखा होगा बैच में हैं जो लोग और याद रहते हैं लोगों को जी एफ आजकल चलता है शॉर्ट में जी फॉर यहां ग्रॉस मोटर है और एफ फॉर फॉर फाइन मोटर है जी से एफ की तरफ जाते हैं सीक्वेंस जी एफ का यही रहेगा एफ जी नहीं हो जाएगा ठीक है ना तो पहले आप विकास की करम में बच्चे सूक्ष्म पेशय कोशल से पहले सकल पेशय या स्थूल गतिक कोशल सूक्ष्म क्या है फाइन मोटर स्किल्स क्या है लिखना ड्राइंग करना जो भी आपका आखों और उंग्लियों के हैंस की जो फिंगर्स हैं और आई का क्वाडिनेशन है आइस का उससे काम हो है तो वह है फाइन मोटरिस के ल्ट्राइंग पेंटिंग और या फिर आप एक धागा भी परो रहें एक सुई में यह भी क्वेश्न आया हुआ अभी आगे करेंगे तो यह सब आपके फाइन मोटर में आतें ग्रॉस में क्या आएगा ग्रॉस मतलब बड़ा ग्रॉस टोट एक यह सिंपल टू काम्प्लेक्स भी आप कह सकते हों समीह पस्तर दूरस्त विकास जिसके कहते हैं कि पहले बॉर्दी के सेंटर वाले पर्ट और सेंटर से फिर डिवल्यपमेंट होगा आपका बाहर की यूर यानि हैले आपका हाट डिवलेफ होगा फर आपका कंध wur play तो सब्सक्राइब तक के बच्रेंब कमाडन सीधार फिर डियनैर होast नहीं सकत है रिग्धेंट रिखिये ना हो करके क्या होगा कॉंपलेक्स होगा ये दो दिशाए हैं जो आपकी काम की हैं एक है आपकी से फेल और यानी बच्चा पहले सर समालना सीखता है फिर आपका जो ये शोल्डर्स है और फिर आपका लैक्स और ये जो हम टॉर्सों बोलते हैं दिसको ट्रंक ये समालना सीखेगा और फिर लेक्स की तरफ तो है टू-टू से फैलो कॉर्डल प्रॉक्सी मोडिस्टल है सेंटर से पेरिफरी के आम्स ज पड़ते हैं फटाफट से जवाब देंगे अब क्वेश्टन में टू है वीजनिंग फिंकिंग और प्रॉब्लम सॉल्विंग आर एक्स्प्रेंड इन विच आस्पेक्ट ऑफ डिवलेपमेंट तो को इसी क्वेश्टन को पचास बार पचास तरीके से पूछा जा चुका ह संग्यानात्मक विकास विकास के किस पहलू में तर्क चिंतन और समस्या समाधान डिसीजन मेकिंग भी हो सकता था जो भी काम दिमाग से होता हो रीजनिंग कहां होगी तर्क दिमाग में होगा बहुत किसी ना कहा ये काम कर लो क्यों करूं कहां से आ रहे ही तर्क यहां दिम तिंकिंग कुछ सोच रहे हैं दिमाग के कर वागे ही किशिल यह और जो का की सिरी है मोटल डियुल्पेंट है कि ओर स्वाइन प्र había फिजिकल डीविडेलेपमेंट शारots कुल रिकास समबंदित तो दिमाग से सम्म।ख यहां है honestly है cognitive development जिसमें reasoning thinking problem solving language इवन आपकी memory perception decision making problem solving जितने भी काम दिमाग से होते हैं वो सब cognitive development में आते हैं और cognitive development की ही theory है प्याजे और वाइगॉस्की की जो यह कहते हैं कि बच्चे का संग्यान यानि उसकी समझ कैसे कैसे विक्सित होगी उसका mental development यानि उसका मानसिक या intellectual development बहुत है कैसे होगा ठीक कॉगनिशन यानि संग्यान का निर्माण कैसे होगा आपको बता है हमने डिसकस किया था कि तीन प्रकार का development है PC SE को एक साथ ले लेते हैं हम यह चार ब्रॉड डोमेन हैं बट नंबर काउंटिंग में पूछले तो तीन ही लिखेंगे फीफ और फिजिकल यानि दमाग का विकास संग्यान का विकास की कि हम बहніं का लओर उक्रीटी आक इसी के सब्सक्राइबर ब्रॉड इसे दिसक्स कर्ते आ हैं लेफ्ट ब्रेन और राइट ब्रेंड और राइट ब्रेंग को क्रीटिविटी से क्लरफोलनेस Ben gusta और आए या और ब्रें ऎलप यह लॉजिक है वो ब्रेन के लेफ्ट हैमिस्फेर से जो आपका बाया गोलार्द है उससे जुड़ा हुआ होगा जितने भी काम आपके लॉजिक वाले हो रहे हैं मैट्स है साइन्स है या कोई कैलकुलेशन आप कर रहे हैं दिमाग से भाशा का इस्तिमाल कर रहे हैं तो आप पॉसिब्टी नहीं है वो इमटे गर हो गयाति तो सब्सक्राइब होगा तो एक कर रहे हैं तो प्लॉनिक लॉजिक और लेंग्विज है राइट साइड में ख्रेटिविटिया इस बार पूछा गया था और समीपस्त्र दूरस्त विकास कि अगर हम बात करते हैं तो यह पैसी में इन फैसे किसको के रहे हैं जन्म से दो वर्ष जन्म से दो वर्ष के अराउंड किसकी बात करता है कौन प्रॉक्सिमो दिस्टल प्रिंसिपल डिवलेप्मेंट ओफ लेंग्विएज अकर्स रैपिड ली एस एज इस सेंस्टिव पीरिट फॉर लेंग्वेज दिवल तो यह तो गलत हो गया है है और क्या होगा सूक्ष्म गतिक कॉशल के विकास के साथ शारिक विकास तेजी से होता है यानि जब हमारा fine motor skills develop होंगी तो शरीर का विकास तेजी से होगा नहीं उल्टा है जब ग्रॉस यानि आपके यह जो भुजाए है यानि आम से लेक्से जो बड़ी मास पेशिया है उनका विकास होगा तब तो शरी का विकास हमें बड़ा सा नजर आएगा अदर्वाइस fine motor skills तो उंगलियां तो आपकी जन्म से हैं उनमें जान आ रहे है या उनमें ताकतारी मसल डिवलेप ह तो रहे हैं उनकी वह fine motor skill है उससे आप बड़े थोड़ी दिखते हैं fine motor skill के development से तो यह तो गलत हो जाएगा फिर आता है तो लिम्स continue to grow faster than the hands and feet जो अंग है यानि अभी नोने हिंदी में लिख देश को नहीं तो अगर लिम्स ही लिखते तो थोड़ा आसान हो जाता समझने में अंग हाथों और पैरों की तुलना में तेजी से बढ़ते हैं अब कहीं लोगों को लिए हाथ और भी तो अंग ही होते हैं इवन म थोटे हुँंगे लेकिन आपको कहा जा सकता है बहुत ही शर्मनाक बात है कि आप सेफेलो कॉडल को प्रॉक्सीमो डिस्टल कह रहे हैं है एट टू-टो सेफैलो कॉडल मेंने बताया हुआ हुआ है रट्टे मत लगाओ सेफैल का मतलब ही होता है खोपड़ी सेफैलो बात हो ही नहीं रही उन्होंने पहले कह दिया हम प्रॉक्षिम डिस्टल पूछने तो आप क्यों जवाब दे रहे हैं कौन से नशेया है क्यों आखिर सी ऑप्षिन इसमें सही है अब क्यों सही इस पर चर्चा करेंगे दो लेम्स कॉंटिनू तो ग्रोफ फास्टर देन दी है उलियंगे यह ईन्हेंस एंड पीट i ceremony जो प्रॉक्षिम अडिस्टल ब्रींसिपल है वह कहता है कि जो लिंस क्या है अंगनी सिन्हों नहींडी में लिख दिया लिंश मतलब जो हमारे पोर लेंग जयंगे पौणि में और ऐसे रुक internacional हो गये रख तरह से जो आम है मेरी connected होगी इस शोल्डर से सेम लेग्स के साथ होगी ये बात तो यह लिंग्स होगे जो connect करने वाले अरियास है तो यह fast grow होते हैं hands और feet से यही बात तो कहीं जा रहे है कहाँ कहीं जा रिये प्रॉक्सिमों तेल में के center से periphery center क्या है अगर आप देखेंगे यहां से यानि body के center से हैं तेजी से ग्रों होंगे लिंप्स क्यों क्योंकि सेंटर से परिफेरी जाते हैं हम मैं पिक्चर में सम्झा दूट वरी दिक पेंग अगर में बात करूं यहां पर क्वेशन क्या पूछा प्रॉक्सिमों डिस्टल प्रिंसेपल इस्टेट सेट इन इन फैंसी भाई मोटर ड चैनल क्यों से परिफेरी से थे से आज़ें और समस्थे कहानी चलनगा रही है यह आपके पास देरिकश के इंदर आती है इतना हम सबने पढ़ा है तीके ना अब देख रहे हो आसान टॉटिक से मुश्किल क्वेश्टन कैसे बनाया जा सकता है अब यह क्या है यह है आपका से फैलो कोडल से फैलो कोडल कोड से जुड़ा हुआ यानी हेड टू से फैल मतलब खोपड़ी हेड दू के बच्चा पहले सर समालना फिर गर्दन समालना फिर यह जो टॉर्सो है आपका इसको समालना फिर लेक्स की और कंट्रोल आएगा यह है टू टो क्या है से फैलो कोडल इसको लॉंगिट्यूडिनल या लंबवत भी कह देते हैं दिकास की दिशा ठीक है बच्चे के सर से पैर की और कंट्रोल आएगा ठीक है यह है आपका प्रॉक्सिमो डिस्टल जो दूसरी दिशा है प्रॉक्सिमो डिस्टल प्रॉक्सिमो डिस्टल समीपस्थ दूरस्थ समीपदल नियर टू फार नियर किसके बॉड़ी के सेंटर के नियर से फार की और, फार क्या है, ये extremities है आपकी बाड़ी की, ये उंगलियां खत्म हो रहा है शरीर यहां पर, है न, ये extremities है, ये सीमाएं है, परिफेरी है, तो सेंटर पहले डिवलेप होगा कि आपका कंधों पर कंट्रोल आता है बच्चे का, फिर ये भुजाओं पर कंट्रोल आएगा, हाथ पर कंट्रोल आएगा, फिर हाथ के बाद, वो आता है न, क्वेशन के पहले बच्चा पूरे आम से पकड़ता किसी चीज को, फिर बाद में सिर्फ दो फिंगर से पकड़ने लगेगा, तो सिंपल टू कॉंपलेक्स, या फिर हम कहेंगे इसको, ग्र इसी तरह से आपके ये दोनों लिम्प होंगे, कि आपके लेक्स कनेक्टेड है, आपके इस टॉर्सों से, हैना इस सेंटर पार्ट से चार लिम्प हो गए, अब ये जो लिम्प है, क्योंकि ये बादी का सेंटर पार्ट है, यहां सेंटर से बाहर की और दिशा जा रही है, क टो लिंठ जो हिव फस्ट ग्रोंगे क्यों हूंगे बहुत अच्छे से समझ बात को तो इतनी कि गलती ना करें यह क्वेस्टिन फिर से पढ़ों इस बार समझ में आएगा नहीं प्रॉक्सिमों डिस्टल प्रिंसिपल क्या स्टेट करता है इन फैंसी में ज्यानी बहुत लोग है यूट्यूब पे लेकिन थोड़ा से आपके ज्यादा आभी तक यह ग्रोग नहीं हुए ना आपके जोई जॉइंस है चारों बहुत ज्यादा स्ट्रॉंग नहीं हुए तो अभी तो यह डिवलापी हो रहा है इसलिए इन फैंसी लिखा हुआ हुआ है इसलिए कहा जाता है हिंदी में कुछ भी लिख सकते हैं यह लिख दिया ट्रांसलेशन है सिंपल अगर इसी चीज़ को यह कुछ और लिख देते तो समझ में आ सकता था मुझे नहीं पता लिम्स को exactly हिंदी में क्या कहते हैं तो यह ध्यान रखना है आपके अंग हाथों और पैरों के तुल्ला में तेजी से बढ़ते रहते हैं तो यह जो लिम्स है यह पहले स्टॉंग हो रहे हैं फिर जाकर के कहीं आपकी हैंड्स और फिंगर्स या फीट डिवलेप होंगे तो इस सेंटर टू पैरिफेरी नियर टू फार केंदर से बाहर की ओ सेंटर टू आउटवर्ड इसी को तो कहते हम के बाहरी आउटवर्ड शेत्र ज पूलेपूला